नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा. इस विडियो में हम दिस्कस करेंगे कि लूब्रिफाइड डियेस आई ज्रॉप का उप्योग किन कंडिशन्स में किया जाता है. ल्ूब्रिफाइड डियेस आई ज्रॉप को आँखों में कैसे डालना चाहिए और ल्ूब्रिफाइड डियेस आई ज्रॉप की वज़ज से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं। और यह भी डिसकस करेंगे कि लूब्रिफाई डियेस आई जॉप को आखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए। लूब्रिफाई डियेस आई जॉप का उप्योग आखों में सुखापन यानी आखों की जाइनेस को ठीक करने के लिए लूब्रिफाई डियेस आई जॉप का उप्योग किया जाता है। इसके अलावा आखों में कोई चोट लगने पर या आखों में कोई infection होने पर भी डॉक्टर lubrify dsi drop को आखों में डालने की सला दे सकते हैं. क्योंकि lubrify dsi drop आखों में जलन और खुझली होने से बचाव करती है और आखों में नमी को बनाय रखती है. Lubrified DSI Drop में Artificial आसू होते हैं, जो हमारी आखों में नमी को बनाए रखते हैं और आखों में infection को होने से रोकते हैं आखों की लेसिक सर्जरी या cataract सर्जरी होने के बाद भी डॉक्तर आखों में सुखापन और infection को रोकने के लिए Lubrified DSI Drop को डालने की सला दे सकते हैं आखों में सुखापन होने पर आखों में जलन होना, आखों में दर्ध होना, आखों का लाल होना, आखों की दृष्टी धुंदरी पढ़ जाना, आखों में भारीपन महसूस होना, आखों में किर्किरी महसूस होना, थोड़ा सा काम करने पर ही आखों में ठकान होना, पढ़न की बात करें तो वैसे तो lubrify dsi drop की वजह से अभी तक कोई serious side effects notice नहीं किये गए हैं, लेकिन lubrify dsi drop को आखों में डालने के बाद आखों की दृष्टी कुछ समय के लिए धुंदली हो सकती है, यदि किसी व्यक्ति को lubrify dsi drop को आखों में डालने के बाद आखों में जलन, खु दॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए, क्योंकि आपका डॉक्तर lubrify dsi drop को बंद करने की सलाह दे सकता है, अब हम discuss करेंगे कि lubrify dsi drop को कितनी बार आखों में डालना recommended होता है, ज्यादातर व्यक्तियों को डॉक्तर lubrify dsi drop को दिन में दो से लेकर तीन बार आखों में डालने की सलाह देते हैं, लेकिन lubrify dsi drop की डोज उम्र और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है, इसलिए आपको lubrify dsi drop को आखों में डालने से पहले डॉक्तर से परामर्श लेना चाहिए, दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वा चैनल को सब्सक्राइब करना न भूले, अब हम डिसकस करेंगे कि lubrify dsi drop को आखों में डालते समय क्या-क्या सावधानिया रखनी चाहिए, lubrify dsi drop को आखों में डालने के बाद lubrify dsi drop के धक्कन को तुरंत ही बंद कर देना क्योंकि ऐसा करने की वज़ा से आखों में infection हो सकता है, lubrify dsi drop प्रेगनेंट महिलाओं और गर्ब में पल रहे बच्चे को कोई नुकसान नहीं पहुचाती है, और स्तनपान करा रही महिलाओं के लिए भी lubrify dsi drop का उप्योग करना सुरक्षित है, इसलिए जरुरत पढ़न के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, और अगर आपका lubrify dsi drop से संबंधित कोई प्रश्न है, तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं.